कृष्ण का नहीं है जिनके मन में उतर गया है जिनकी हिर्दे में प्रगट हो गया है उनका मन कहीं नहीं लगता एक मात्र गोविंद के श्री चर्ण कमलो को छोड़ करके उनको सोते जागते उठते बैठते चलते फिरते नाते दोते रसो भी बनाते जाड़ु मारते दफ्तर जाते सदे उस घरी का चिंतन बना रहता है वो बिशरते नहीं अनन्यास चिंतियंतो माम ये जनापरी उपासते हैं पासते भजन करते हैं चिंतन बनन करते हैं जब कीरतन करते हैं नास्ते गाते हैं भोग लगाते हैं भगवान को रसोई बनाते हैं भगवान के लिए अर्पन करते हैं यद करोशी यद स्थनासी यज्योसी ददासी यद तपश्चसी कौंती तद करोशो मद अर्पन हे अर्जुन ऐसे मेरी भक्तों के योग शेम मैं पूरा करता हूं योग यानि उनको मैं मिलता हूं जो उनको मिलने की चाहो वो पुर्दान करता हूं जिस जगह जाने की चाहो उस जगह को पुर्दान करता हूं जो भी उनकी अबलाशा हो पूरी करता हूं जो वस्तु चाहिए वो वस्तु देता हूं मेरे शुद्ध भक्तों को वो एक बर कहकर तो देखे मैं सब कुछ देता हूँ मैं अपने आपको दे देता हूँ और जो कुछ भी देता हूँ इतना ही नहीं उसकी रक्षा भी करता हूँ मेरे भक्त की रक्षा करता हूँ उसको जो कुछ दिया उसके रक्षा करता हूँ उसके भजन की रक्षा करता हूँ उसकी अभिलाशाओं की रक्षा करता हूँ तूटने नहीं देता पूरी करता हूँ अनन्यास चिंतियन तो माँ ये जनाप परियुपास दे तेसाम नित्य अव्युकतानाम योग खेम वाहा मिहम एक जगनात फुरी में जगनात फुरी पूर्व दिशा में है भारत में भूने इश्वर के पास उड़ी सामे एक बहुत सुन्दर वगवान के भक्त थे भक्ताचारिये जी घर में पत्नी थी वो थे बुड़ापा था दोनों पत्ति पत्नियों को भवान की भक्ती करते थे रहते थे दोनों भक्त थे अच्छे भक्त थे भवान की शुद्ध भक्त थे एक दिन गीता पढ़ते पढ़ते यही इस लोग जब उन्होंने पढ़ा बट्टाचारिये जी ने तो उनको थोड़ा सा कि योग ख्षेम वहाम एहम कि मैं मेरे भक्त को क्या देना है क्या दिलाना है और उसकी रक्षा मैं स्वयम करता हूं तो थोड़ा संदे हुआ कि स्वयम को करने की क्या अवश्चक्ता होती होगी किसी को आदेश देजेते होंगी कि और कि इस पुलिस वाले को या मिनीश्ट को या कोई देवीदेता को कि मेरा भक्त है उसकी रक्षा कर और उसका जोभी जाँपडी आश्र में उसकी रक्षा कर उसके उपर कोई आच ने आए और जो कुछ चाहिए वो मैं स्वेम जाके दिता हूँ तो उनको संदे हुआ कि किसी के द्वारा दिला देते होंगे कोई बड़े सेट के द्वारा भै कंबल नहीं है मेरे भक्त के पास या रहने को जगे नहीं है या यातरा को पैसे नहीं है वो दिला देते होंगे किसी के मारफ़त ऐसा कुछ संदे हो गया और उन्होंने वो गीता की इस लाइन को काट दिया गीता में से योग शेम वहां में हम की जगे कर दिया ददान में हम की दिला देता हूँ वहां में हम का मतलब है कि मैं स्वेम देता हूँ और ददान हम का मतलब है मैं दिला देता हूँ बड़ा अंतर हो गया और वो इसको करक्षन करके उसके बाद में अपना पाटरन पटरन बंद करके और चले गए भार गर में भक्त शिद्ध भक्तों की घर कैसे होते है चोटे मोटे घर जिसमें कभी अन हो खाने को कभी नहीं हो वो यालत थी आज सबजी भी नहीं है और कुछ आटा भी कत्म हो गया कुछ अन दाल भी नहीं है तो बटाचारी जी की पत्नी तो घर में है ये बटाचारी जी कहीं लेने करने के जुगार में गए हैं कहीं कहीं से दिलाएंगे मुझे भगवार उन्होंनों ददान हम तो करी दिया कलम से काट एरे भाई दिलाई दो आप खुद देने कहां होगे या भूके मर रहे हैं लेकिन उदर वो बट्टाचारे जी जुगार में कहीं गए हुए हैं कुछ मिल जाए कहीं कोई सेठ वगाराओं से कोई मित्रों से कुछ खाने पीने को अन्न जल थोड़ा मैं खालू पत्नी को खिला दू भूके हैं लेकिन उदर चमतकार क्या गड़ता है एक बालक जो है दस बारवर्ष की होस्ता का बालक अपनी सर के उपर तो पट्टी बंदी हुई है बालक के और खुड़ा खून भी टपक रहा है और सर के उपर एक बड़ी पोटडी रखी हुई है बड़ी बजंदार और वो कट्राई से चलता हुआ घर में घुस्ता है बट्टाचारी जी कि जा पत्नी ही एक मात्र है बट्टाचारी जी तो भार गए हैं और वो बालक ने कहा मैया ये गठडी उतर वालो अरे बेटा क्या इस गठडी में बड़ी बजंदार गठडी थी दो उतारी दोनों मिलके और कहा बेटाई ये तेरा क्या लाया गठडी में यह क्यो लाया है हमारे गर में बोलो मैया ये तुमारे लिए लाया हूँ देखो तो कोल के तो सभी चीज़े फल प्रूट है अन है दाल है चावल है केहूं है आटा है सबजी तरकारी है मैया कहती है कि बेटाई तेरे खुन कैसे निकल रहे है किसने तुझे मारा है मुझे बतला तुम इतना मैनत करके कहां से मुझे ये इतना सामाल लाया है तुम मुझे बतला किसने मारा है तुझे बोलो नहीं मैया रहने दो कोई बात नहीं है किसे ने मुझे मार दिया आज डंडे से मारा मुझे मुझे नाम तो बतला उसका मैं उसको देखूंगी मुझे जाने दो मैया मुझे नहीं बेटा तुम मुझे इतना कुछ लाया है तो मुझे ये भी जरूर बतला इतने सुन्दर भालक तेरे किस ने मारा है किस बात में मारा है बलो क्या बताओ मैया तुम्हारे पती नहीं मुझे मारा है और डंडे से मारा है और मेरी पती ने मेरी पती तो बीचारे कुछ बजा कभी ऐसा करते नहीं किसी के साथ वो तो बगवान के भकते हैं वो किसी बंड़ावा हाथ में भी नहीं उठाते ये क्या कह रहो बेटे बुढ़ा हां मैया आपके पती नहीं मुझे मारा आए ये कहके वो बालक चला गया वहां से हाथ छुड़ा कि चला गया मैया से आखिर कुछ समय के बाद में जो बट्टा चारी जी आए खाली हाथ कुछ मल मिला नहीं लेंपंडित उनकी पत्नी जो थी उन्हों सब कुछ बतलाया कि एक बालक आया था यहां सावला सरंग था दस बारवर्ष की अवस्था का यह पोट्डी बड़ी बजंदा पोट्डी रख के लाया और मुझे दे गया पता नहीं कौन था किसका बेटा था लेकिन उसके सर में आपने क्यों मारा आपने डंडे से मारा उसको आपने तो कभी ऐसा किसी के साथ किया नहीं उसको क्यों मारा इतना सुन्दर भालक इतना सावला सा रंग इतनी भोली सी सूरत उसको क्यों मारा वीचारे को भट्टा चारी जी बोले बेने किसी को मारा नहीं है वो बच्चा कह रहा था कि तुमने मैया तेरे पती ने मारा है मुझे डंडे से मारा है बटाचारी जी रो ने लग ए कि मुझे महान अपराद हुआ है महान अपराद हुआ है मैंने मैं समझ गया वो सुएम कृशन थे मुझे अपराद हुआ है जो मैंने योग शेम वहाम्यम की जगे कलम से काटकर के गीता में ददा में हमें लिखा है वो ही बड़ा अपराद हुआ है वो मैंने उनका एक शब्द काटा है वो ही मेरा महान अपराद हुआ है वो ही उन्होंने दर्षाया है आकर के यहां कि मेरा सर तोड़ दिया मैंने जो कुछ बचन कहे मेरे सर में डंडा मार दिया उन्होंने तुरंत जाकर जो इस स्लोक में है बगवान कहते है कि मैं मेरे भक्त को स्वेम जाकर के उसको क्या चाहिए और किसे मिलाना है मैं स्वेम करता हूँ उसकी रक्षा मैं स्वेम करता हूँ किसी से करवाता नहीं मैं स्वेम करता हूँ बटा जारी जी खाली आता है कुछ नहीं मिला उन्होंने ददाय में लिखा तो भी नहीं मिला लिए वहां में बहुआन का सार्तक हुआ बहुआन में सुयम आके दिया कि मेरा यह शुद्भकत है और यह अपनी पत्नी सहित भूका बेठा है बहुआन की ऐसी लिला है यह लिलाओं को सत जानना चाहिए मानना चाहिए भगवान क्या नहीं कर सकते अनन्याश्चिंतियंतों माम यह जनाव परियुपासते ते साम नित्य अभ्युक्तानाम योगक्षेम वाम्यम यह यह अप्यन देवता भक्ता यह जनते सर्द्धान विता ते अपी मामेव कौनते यह जनते अविदी पूर्वकं बगवान कहते हैं जो लोग देवताओं का पूजन करते हैं देवी देवताओं का वो भी मेरा ही पूजन करते हैं लेकिन वे एविधी पूर्वक करते हैं उनको विधी मालुम नहीं है वो डायरेक्ट मेरा पूजन नहीं जानते एविधी पूर्वकं यह बिना तरीका यह कोई तरीका नहीं ह कि देवताओं को पूझते हैं वो भी मुझे ही पूझते हैं लेकिन विदी पूर्वक नहीं विदी विदान तो यह है कि मुझे साक्षात नारायन को पूझना चाहिए मुझे एक को पूझना चाहिए मुझे परमिश्वर को पूझना चाहिए तो सब पूझ जाते हैं कबीर जी ने लिखाए एक की साधना करने से सब सद जाते हैं इसलिए तो शास्त्र कहते हैं कि जिस मार्ग से भवान सरी कृष्ण का भक्त गुजरता है उस मार्ग में देवी देवता फूल वरसाते हैं और कहते हैं कि धन्यों भक्त भवान सरी कृष्ण का उस गोविंद का भजन में तल्लीन हो धन्याप जैसे ब्रक्ष की जड़ों में पानी डालने से सारा ब्रक्ष तमाम ब्रक्ष हरा भरा हो जाता है फल फूल दिता है ठीक वैसे ही मूल जड़ों में पानी डालने से मूल परमिश्वर की पूजा करने से आदिपुर्श नारायन की पूजा करने से यह तमाम देवी देवता अपने आप ही प्रसन हो जाते हैं यह सूर्य अगनी चंद्र सब प्रसन हो जाते हैं भवान की साधना करने से भवान का पूजन करने से सब पूज जाते हैं और भवान का पूजन नहीं किया और सब का पूजन किया तो उनका ही पूजन होता है लिए ए विदी पूरवकम वो विदी विधान से नहीं सब्त रूप से नहीं हुआ ऐसे ही है जैसे कभी-कभी हम न्यू आर्क में जाते हैं सडक पर कोई-कोई मैं अपनी सुना रहा हूं कोई-कोई व्यक्ति अपने कुट्य को लएके आता है आत में चैन डाल कि गले में कुट्य को घुमाता है मैं कुट्य को बोलता हूं हेलो कुट्ता दू मिलाता है बड़े प्रेम से मुझे देखता है मेरे उपर चड़ने की कोशिश करता है लेकिन मालिक खुश हो जाता है मालिक से मेरी जान पेचान भी नहीं फिर भी वो भी अपनी मूँ से बोलता है अलो ऐसे ही आप यदि मूल में पानी डालेंगे तो सारा ब्रक्ष हरा बरा हो जाता है मूल परमिश्वर की साधना करेंगे पूजन करेंगे बजन करेंगे उनको अर्पन करेंगे तो प्रसन होने से सब देवी देवता संतुष्ट हो जाते हैं प्रसन हो जाते है बवानी यह कहा यह बात को यह पिर कहा बवानी की भक्त मेरा जानता है कि में सभी यग्यों का भोगता में हूं जहां भी यग आप करोगे इसलिए तो पंदजी जब कोई पूजन यग करवाते हैं देवी देवताओं का बड़ी प्रेम से दो धाई तीन गंटे तक लिए अंत में वो जरूर इसलों बोलते बहुआन को अरपन करने का नमो ब्रामन ये जगादविता आप क compatri publikum सेख बनेवी गोविंदा नमो नमा श्री कृश्नार पनम स्री कृश्णार पनम स्री कृशनार पनम स्री कृश्नार पनम हिए को जोड़्य हमने देवी देवताओं का पूजन किया इस द़र भागवां श्री कृष्ण में करते हैं अंत में वों सब कृष्ण भगवान को अर्पन कर देते हैं देवी देवतां को तो प्रसंद किया वह एविधी पूरवकम है जरूर अवश्च लेकिन पंडितों को कुछ ग्यान तो जरूर है वन्हा पंडित कौन कहेगा उनको ग्याने कि वासुदेव भगवान सरी कृष्ण को यह अर्प करते हैं मंतर से मुख से बोलकर बोगता राम यगत अफसाम सर्वलोक महेश्वरम सुर्दम सरुभूता नाम ग्यात्वामान शांती मृच्छती बगवान कहते हैं मैं सभी यग्यों का भूगता हूं यांती देवृता देवान अभी समझने की बात है कि वह बगवान का कि सही लेकिन उसमें नुक्सान आपको यह है कि यदि तुम देवताओं को फूजोगे तो देवताओं को प्राप्त हो जाओगे यदि किसी देवता को परसन न कर लिया तो उसकी क्रपा से आप देवता को प्राप्त हो जाएंगे या देवता आपको मिल जाएगा दर्शन दे देगा या आप देवलों को तक भी चले जाएंगे स्वर्ग लोग में पित्रों लियांती पित्र वरता और जो पित्रों को पूछते हैं जो मर गए, गुजर गए फोटो लगा रखी है मेरी मा की फोटो है रोज़ अगर बती दीपक करते हैं प्रणाम करते हैं बर्डे मनाते हैं तो केक का पीस मा ओप फोटो के आगे भी रखते हैं मा के लिए यारपन करते हैं कुछन कुछ पूजन जैसा करते हैं तो बोलों जो पित्रों का पूजन करते हैं जो गुजर गए बुजर गुलो तो जहां भी होंगे बुजर गुलो वो उनको प्राप्त हो जाते हैं क्योंकि उन से उस आत्मा से इप्रेम कर रहे हैं जो आज पित्र बन गया है, चाओ जिसी भी योनी में हो, मनश की योनी में हो, या देव की योनी में हो, या गदे की योनी में हो, जहां भी हो बजर्ग होगा, पित्र होगा या पित्र लोक में हो, ये पूझक, पित्रों का पूझने वालो, यदि पूरी तरह से पेम है, तो वहां उनको मिल जाएगा यांती देव वृता देवान पित्रीर यांती पित्र वृता है भूता नहीं यांती भूतेच्चा फिर भवान ने कहा है कि भूत प्रेतों को पूजने वाला भूत प्रेतों में चला जाता है भूत इनको भी कहा है तत्तों को अगनी देव प्रत्वी मात ये भी भूत हैं अगनी भू देवी प्रत्वी बहुछ से लोग अगनी देव की पूजा करते हैं बहुछ से सूरी देव की करते हैं कोई जल देव की करता है वर्ण देव की कोई इंदर देव की करता है वायू देव की करते हैं लेकिन यहाँ पर दोनों मिनिंग इस श्ब्द के निकल रहे हैं बूतानी यान्ती बूते एच्चा जो बूत प्रेतों को पूँचते हैं वो बूत प्रेतों को प्राप्त हो जाते हैं अगनी को पूझने वाले अगनी देव को प्राप्त हो जाते हैं, सूरिय को पूझने वाले सूरिय देव को प्राप्त हो जाते हैं, वरुन को पूझने वाले वरुन देव को प्राप्त हो जाते हैं, जलके अधीपती वरुन देव। आपका अत्यदिक इसने है वह आपको मिली जाएगा और कोई वस्तु हो या कोई धान हो या कोई मनुष्य हो या कोई देवता हो या कोई भूत परेथ हो जहां पी या कोई पित्र देव पित्र लो का पित्र हो कोई आपका बुजुर्ग हो आपका गुरु हो जहां भी आपका प्रेम है सने है वो आपको अवश्य मिलेगा जिनके जिन पर सत सने हूँ सोती मी मिले ही ना कच्छु संदे इसमें संदे थोड़ी है यह भगवान निया कहा है यान्ति देवर्ता देवान पित्रेन यान्ति पित्र वर्ता भूतानी यान्ति भूतेज्या यान्ति मध्या जिनो अपिमान और है अर्जन मेरे भक्त मुझे प्राप्त हो जाते हैं मेरे पास आ जाते हैं मेरे भक्त मुझे प्राप्त हो जाते हैं यह समझने की बात है तो पिर देवी देवताओं को पूझे, उनको मिल जाओगे आप, कृष्षन को नहीं मिलने वाले, कृष्षन को तो कृष्षन का प्रेमी मिलेगा, कैसे आप कृष्षन को मिलोगे, आप तो देवी देवताओं को पूझ रहे हो, दुरुगा के प्रेमी दुरुगाजी को मिल मिलते हैं सूर्य के प्रेमी सूर्य को मिलते हैं भूतों के प्रेमी भूतों को मिलते हैं प्रेतों को मिलते है जैसे कोई पद का प्रेमी हो उपद को प्राप्त कर लेता है ऐसे ही यह हालत है जहां आपका प्रेम है जिस चीज से प्रेम है वह आपको प्राप्त हो जाती है अरे तो आपनी जो भी सच्चे रूप से स्ट्रॉंग डियार है वो आपकी पूर्न हो जाती है सच्चे इर्दे से जो आपकी इच्छा है वो पूर्न हो जाती है तो आपकी सच्चे इर्दे से कोई देवता को प्राप्त कनी की इच्छा है तो पूर्न हो जाती है रस्ते पर जाना पड़ता है कनिया कहता है कि जो मेरे भगते हैं मेरे प्रेमी है वो मुझे प्राप्त हो जाते है कमोदनी जल हरी बसे कमोदनी जल हरी बसे चंदा बसे आकाश जो जाही के भावता सोता ही के पास कमोदनी कहते है कमल नी को कमल और कमल नी फीमेल कमल कहते हैं फीमेल कमल चंद्रमा को देख करके खिलता है और मेल कमल सूरिय को देख के खिलता है सुबह कमोदनी रात में खिलती है कमोदनी जरारी बस है बुलो जल के अंदर ये कमोदनी रहती है और चंद्रमा इतनी मील दूर है साड़े तीन लाख मील दूर है वे गया नहीं कहते है लिए जो जाए कि भावता सोता है कि पास लेकिन वो जब तक चंद्रमा नहीं दिखाए थे एक कमल नहीं खिलती ही नहीं दिखाए थे कमल भी नहीं खिलता तो यह मिलान हो जाता इनका प्रेमियों का जिनके जिन पर सत्त सन्यू सोती मी मिलही ना कच्छ संद्यू यांती देवर्ता देवा पित्रे यांती पित्र वर्ता भूतारी यांती भूते ज्या यांती मज्या जिनो अपी माम मेरे भक्त है अर्जुन मुझे प्राप्त हो जाते हैं मेरे पास आजाते हैं पत्रम पुस्पम फलम तोयम योमे भक्त्या प्रयक्षति तद्हम भक्ति उप्रतम अश्वनामी प्रियतात्मना पिछली कथा में कहा था भगवान कहते ही कि प्रेम से कोई प्रेमी मुझे कुछ भी अर्पन करता है चोटी से चोटी वस्तों उसे में कोई तुलसी का पत्ता अर्पन करता है मैं ग्रेंड करता हूं कोई कोई फल अर्पन करता है मैं खा लेता हूं कोई जल अर्पन करता है मैं खा लेता हूं पी लेता हूं कोई पुष्प देता है मैं तुरंत ले लेता हूं और सूंता हूं कि मेरे किसी प्रेमी नहीं ये दिया है पत्रम पुस्पं फलं तोयं यो में बत्या प्रेच्छती तदां भक्ति उपरतां अशनामी प्रियतात मनाओं हे अर्जुन मेरे प्रिय भक्त के हातों से जो भी मुझे मिलता है वो मुझे स्विकार है मैं उसको ग्रेंड करता हूं कोई माल पुए बना के अर्पन करता है खालेता हूं कोई खीर बना के अर्पन करता है खालेता हूं कोई बाजरा जवार के टिकर सेकर मुझे अर्पन करता है मैं खालेता हूं कोई इडली डोसा सामर उतप्पा उप्मा इत्यादी हर्पण करे में खा लेता हूँ भक्त हो मेरा और प्रेम से हर्पण किया हो मुझे मुझे मेरा प्रेम से आवान किया हो कहीं भी किया हो आकास में पाताल में कहीं भी स्वर्ग में मृत में बैकुंट में जहां पर भी उसने मेरों को याद करके अर्पन किया है मैं ले लेता हूं खा लेता हूं अशननती प्रियतात्मना में प्रिया आत्मा हूं मेरे प्रिये भक्तों के आपसे खा लेता हूं स्वीकार करता हूं यदि भगवान स्वीकार कर लेते हैं आप कारपन किया हूँ या खा लेते हैं तो आपसे बड़ा कोई भाय बिसानी नहीं है आप जरूर भगवान की शुद लूज करो दस मिन्टा विच ते मैं आपना बारा पांड वेट लूज कीता है पारकटा आणले, स्ट्रस दूर करन ले ते आपनी अनर्जी नुवदा आणले हेल्थ प्रॉलम सो छुटकारा पांले हर उमर ले वदिया मैं आपने आपने जयादा फ्रेश ते अनर्जी नुवदा विच अवेलबल है स्पेशल डिस्काउंट ले हुने काल करो एक आट सो छाट नो सो अनासी ते अड़ताली ते ते फॉरेवर फिट रहो I can only say that this is one of the best kept secrets around फॉरेवर फिट वह टायर भी नहीं मिलेगा तो इस धर्ती परे रहे क्या करेगा चल मेरे साथ बगर मैंने पहले ही जाइनौ क्रेडिट रिपेर को काल करके आपना क्रेडिट ठीक करवाया था और अगर तुम्हे अपना क्रेडिटी ठीक करवाना है तो आज ही काल करो Xyno Credit Repair Call 1-800-400-XYNO Or log on to XynoCreditRepair.com